JKSSB don't play with youth. तो जी हाँ दोस्तों, jkssb का मैं इसको एक हिलाव खेल ही बोलूँगा जो jkssb हमारे साथ खेल रही है, बच्चों के साथ खेल रही है। तो गाइस, कोई भी रिक्रूटिंग एजेंसी है, जो भी कोई भी रिक्रूटमेंट होती है, उसका जो एडमिट कार्ड का जो समय होता है वो लगभग लगभग अगर मैं आईबीपीएस की बात करूँ, ट्वेंटी मिनिमम मैं ट्वेंटी डेज़ रखूँगा कि बीस दिन के अंदर अंदर एग्ज़ाम से पहले उनको बच्चों को एडमिट कार्ड इशू करने होते हैं। पर यहाँ पे ऐसा बिल्कुल भी नहीं है गाइस। jkssb बच्चों का एग्ज़ाम मैं आपको बता दूँ कि बच्चों का एग्ज़ाम जो है JE Civil का एग्ज़ाम, जिसमें मैं आपको बता दूं I think one lakh plus aspirants होंगे, तभी ये O M R based exam की बात कर रहे हैं, ठीक है। चैनल पे अगर आप अभी तक नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लो। अगर आपके दिमाग में अगर ये चीज़ है, देखिए मेरी बात सुनिए। अब jkssb ने क्या बोला कि जो एग्ज़ाम है इनका ट्वेंटियथ मार्च को होगा, ठीक है। नोटिफिकेशन कब आता है? कल के दिन आता है, सेवनटीन्थ को, कि सेवनटीन्थ के ही दिन आप इसके एडमिट कार्ड डाउनलोड करोगे, ऐसा नहीं होता गाइस। सत्रह को बच्चा एडमिट कार्ड डाउनलोड करेगा, अठारह को करेगा, उन्नीस को भी करेगा, रिप्रेजेंटेशन भी डालेगा अगर उसका कोई नाम फोटो कुछ भी गलत हो जाता है, उन्नीस को करेगा। अगर मेरी मानो कि बच्चा सेवनटीन को कहीं और है तो उसको लगता है कि मेरा बीस को एग्ज़ाम है, यानी कि दो तीन दिन के बाद मेरा, दो दिन के बाद मेरा एग्ज़ाम है। तो ये कौन सा रिक्रूटिंग एजेंसी है जहाँ jkssb को कोई और काम है जो एग्ज़ाम लेने के अलावा, तभी बात ठीक है। अब इसका क्या मतलब है, जूनियर ये फर्स्ट टाइम नहीं हो रहा है, ये जूनियर असिस्टेंट का एग्ज़ाम था, एडमिट कार्ड पाँच छः दिन पहले आए। ये कौन सा फेयर हो रहा है बच्चों के साथ? क्यों बच्चों के ऐसे फ्यूचर के साथ खेला जा रहा है? अभी ट्वेंटी सेवन को एग्ज़ाम है। अब हम यूट्यूब पे चैनल पे बच्चों को पढ़ाते हैं। अब मैं क्या बोलूँ, कोई बच्चों को आपका एग्ज़ाम पोस्टपोन हो जाएगा या इस डेट को नहीं होगा? तो गाइस मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं कह सकता, इनका कोई पता नहीं है। चौबीस बोलते चौबीस पच्चीस इस डेट को एडमिट कार्ड आपका आ जाएगा। अभी कुछ नहीं, शायद नोटिफिकेशन ही चौबीस या पच्चीस को आए, कुछ नहीं कह सकते अभी, कोई अता पता नहीं है एग्ज़ाम का होगा नहीं होगा, नहीं पता हमें। होना तो ओ एम आर ही है, ये तो मुझे ही पता है, आपको ही पता है। पर चौबीस को एडमिट कार्ड आएंगे या पच्चीस को आएंगे ये कुछ नहीं कह सकते। हो सकता है ये छब्बीस को भी एडमिट कार्ड दे दें, मुझे इस चीज़ का भरोसा नहीं है अब jkssb पे। तो देखिए मैं रिक्रूटिंग एजेंसी की बात करूँगा, आईबीपीएस सबसे बड़ी जो बैंक के किस एग्ज़ाम कंडक्ट करवाता है, एसएससी सेंट्रल लेवल के एग्ज़ाम कंडक्ट करवाता है, CGS, CHSL, MTS, GD constable, कितने सारे एग्ज़ाम आते हैं इसमें, जूनियर असिस्टेंट के एग्ज़ाम आते हैं। और उसके बाद एनटीपीसी सॉरी आरआरबी, आरआरबी जो एनटीपीसी के एग्ज़ाम कंडक्ट करवाता है, ठीक है। सबसे बड़ी जो रिक्रूटिंग एजेंसी है वो आपकी आरआरबी है, क्योंकि ये बहुत बड़ी रिक्रूटिंग एजेंसी है। अब एक हमारी रहती है jkssb, जो कि तीन दिन पहले एग्ज़ाम से बोलती है कि आपका एग्ज़ाम है और बच्चों अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लो तो आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। तो इसका मतलब कि सत्ताईस को जो एग्ज़ाम है उसका एडमिट कार्ड जो होगा चौबीस या पच्चीस को आएगा। पच्चीस चौबीस को बच्चा एडमिट कार्ड डाउनलोड करेगा, पच्चीस को भी करेगा और छब्बीस को वो अपनी रिप्रेजेंटेशन डालेगा, छब्बीस से पहले पहले, अगर उसका एडमिट कार्ड गलत हो जाता है। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि ये बात ठीक गलत है, ठीक है। मान लिया आपका एग्ज़ाम ट्वेंटी को है, jkssb आपको बोलती है कि एडमिट कार्ड अपना डाउनलोड कर लो आप सत्रह को, अठारह को और उन्नीस को। अगर उन्नीस तक आपका लगता है कि गलत है चीज़ तो आप उसकी रिप्रेजेंटेशन डाल सकते हो। पर इस चीज़ के लिए jkssb को एटलीस्ट एटलीस्ट दस से पंद्रह दिन पहले बताना चाहिए कि हाँ आपके इस डेट को एडमिट कार्ड डाउनलोड होंगे। पर jkssb ने ऐसा कुछ भी नहीं किया, एक शॉकिंग नोटिफिकेशन दे दिया बच्चों को, बच्चों कर लो डाउनलोड एडमिट कार्ड। ये हो हो क्या रहा है ये? अगर आप मेरी बात से सहमत हैं तो ज़रूर कमेंट करना इस वीडियो के। देखिए मुझे ये प्रोसेस इनका ठीक नहीं लग रहा है। माना कि केस चल रहा था इनके ऊपर, इनकी भी गलती है, इनको इन्होंने क्यों नहीं उस एजेंसी को इनवाइट किया? इनको खुद सोचना चाहिए। एक रिक्रूटिंग एजेंसी है यार, ये कोई फाइनेंस डिपार्टमेंट थोड़ी है जो कुछ और भी काम है इनको, फिर उसके बाद रिक्रूट बोर्ड के इनके एग्ज़ाम सेट करेंगे कहाँ कहाँ पे करना है। एक ही तो काम दिया है इनको, वो भी नहीं इनसे हो रहा है। तो रखते हैं इस वीडियो को। मुझे ये बिल्कुल बात अच्छी नहीं लगी और मुझे इस चीज़ की कोई गारंटी नहीं है एग्ज़ाम सत्ताईस को हो भी सकता है, नहीं हो सकता है। फिफ्टी प्लस परसेंट प्लस चांसेस हैं कि एग्ज़ाम ट्वेंटी सेवन को होगा, क्योंकि ये देख लिया मैंने, अगर ट्वेंटी को एग्ज़ाम हो सकता है तो ट्वेंटी सेवन को भी हो सकता है। अभी पोस्टपोन हुए जो एग्ज़ाम सी बी टी, हो सकता है ये एग्ज़ाम भी आपका हो जाए।